अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Manahil tailor. आज की इस वीडियो में हम Lawn कुर्ती के लिए बहुत ही प्यारा सा नेक डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने तीरा इसका सेवन पॉइंट हाफ पे लिया है, जो कि हम नॉर्मली नेक के लिए लेते हैं। अब हमने ये बुकरम का पीस लिया है जिसके ऊपर हम गला कट करेंगे। इसकी टोटल चौड़ाई मैंने टेन पॉइंट हाफ पे ली है, यानी साढ़े दस इंचेस, और इसकी टोटल लंबाई हमने फोर्टीन इंचेस ली है। अब यहाँ ऊपर की साइड हम गले की चौड़ाई के लिए निशान लगाएंगे, जो कि मैं फोर इंचेस पे ले रही हूँ गले की चौड़ाई। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। और लंबाई यहाँ पे मैं फाइव इंचेस लूँगी। उसके बाद इन दोनों निशानों को हम स्केल की मदद से इस तरह से मिला देंगे। और यहाँ पे काफ़ी गर्ल्स का सवाल था कि राउंड गला जो है वो किस तरह से बनाया जाता है, इसके बारे में बताएं। तो यहाँ पे देखें, जो उसका कॉर्नर है वहाँ से आपने ऊपर तक एक इंच या डेढ़ इंच ऊपर तक आपने इस तरह से एक निशान लगा लेना है। उसके बाद इस तरह से नीचे से उस निशान तक लेके आएंगे गोलाई की शेप देते हुए, फिर उससे जो है वो ऊपर की तरफ इस तरह से चले जाएंगे। बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता से आपने इस तरह से गोलाई की शेप देनी है, तो इस तरह से ही आपका राउंड नेक बन जाएगा। इसको एक दो बार पेपर पे ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह आपको आ जाएगा। अब यहाँ पे हमने जहाँ पे गला एंड हो रहा है वहाँ से नीचे तक हम आठ इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद आठ इंच का हाफ बनता है फोर इंच, तो फोर इंच पे भी हम एक निशान लगा लेंगे। यहाँ पे हमने पत्ता शेप ड्रॉ करना है, तो उसके लिए हम इसी तरह से मार्किंग करेंगे। अब जहाँ पे चार इंच पे निशान लगाया था वहाँ पे भी लाइन ड्रॉ कर ली है, और जहाँ आठ इंच पे निशान लगाया था वहाँ पर भी। अब सेंटर जो है उसकी हमने चौड़ाई जो है वो यहाँ पे डेढ़ इंच लेनी है, तो यहाँ पर भी मैंने एक निशान लगा लिया है। अब सेंटर वाले निशान से हम ऊपर तक इस तरह से इसको लेके जाएंगे और बिल्कुल हमने एक पॉइंट जितना छोड़ना है जिसके अंदर हमारा पर्ल स्टिच हो जाए। फिर दोबारा से सेंटर से नीचे की तरफ कॉर्नर तक हम इस तरह से इसकी शेप दे देंगे। तो ये देखिए इस तरह से ये हमारा गला बन गया है। अब एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए हम कटिंग के लिए निशान लगा लेंगे। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। अब गले की जो सेंटर का हिस्सा है इसको हमने यहाँ पे पेस्ट करते वक्त यूज़ करना है, और जो नीचे वाला हिस्सा है इसको भी हम बाद में डिज़ाइनिंग में यूज़ करेंगे। तो इन दोनों हिस्सों को हमने संभाल के रखना है। अब जो ऊपर का गले वाला हिस्सा था उसको हम पहले कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद जो हमने गला कट किया था उसको इस तरह से रखते हुए इसके ऊपर पेस्ट करेंगे। इससे क्या होगा कि गले की जो चौड़ाई है जितनी हमने कटिंग की है उतने पे ही ये पेस्ट होगा। ये देखिए इस तरह से। अब बीच वाले हिस्से को हम इस तरह से हटा देंगे और बाकी थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े की हम साइड से कटिंग कर लेंगे और जो कॉर्नर है वहाँ पे इस तरह से कट लगा लेंगे। अब साइड के कपड़े को फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। इस तरह से सिलाई करने के बाद अब हमने शर्ट का फ्रंट वाला हिस्सा लेना है, जिसको हमने आयरन करके सेंटर पे इस तरह से क्रीज बना ली है। अब इसी के ऊपर हम टेलर चौक की मदद से पहले इस तरह से निशान लगा लेंगे और उसके बाद इसके गले के सेंटर पे कट लगा लेंगे इस तरह से, और इसके सेंटर पे इस तरह से गले को रखते हुए पिन के साथ सेट कर लेंगे। अब इसके ऊपर हम सिलाई कर लेंगे।
थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए बाकी एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे और पूरे गले के ऊपर इस तरह से छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे ताकि पलटने के बाद गले में फिनिशिंग आए। ये देखें इस तरह से। अब इस तरह से हम इसको पलट लेंगे और किसी भी नोकीली चीज़ की मदद से इस तरह से इसके कॉर्नर्स को बाहर निकाल लेंगे। अब हम इसको अच्छे से आयरन कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको आयरन कर लिया है, साथ इसकी तुरपाई भी कर ली है गले की। अब यहाँ पे हमने गले की गोलाई पे जो है वो गोटे को स्टिच करना है। तो इस तरह का गोटा आपको शॉप से इजीली मिल जाएगा, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट ले लें। अब यहाँ पे हम थोड़े थोड़े से फासले के साथ जितनी आपने लाइन स्टिच करनी हो आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे तीन लाइन स्टिच करूँगी। तो ये देखिए इस तरह से हमने थोड़े थोड़े से गैप के साथ उनको स्टिच कर लेना है। बिल्कुल आराम आराम से आपने इसके ऊपर सिलाई लगानी है ताकि सिलाई जो है वो नीचे ना उतरे। अब जहाँ पे गला एंड हो रहा है वहाँ पे हम इसको इस तरह से कट कर लेंगे। अब यहाँ पे हम थोड़े फासले के साथ दूसरी लाइन को स्टिच कर लेंगे और इसी तरह से हमने टोटल तीन लाइन स्टिच करनी है दोनों साइड पे। तो यहाँ पे मैं दोनों साइड को कंप्लीट कर लूँगी। तो इस तरह से देखिए हमने इसके ऊपर गोटे को स्टिच कर लिया है। अब जो इसकी किनारी है इसके ऊपर जो है वो लेस स्टिच हो जाएगी, लेकिन इससे पहले हमें इसके सेंटर का हिस्सा रेडी कर लेना है। तो उसके लिए जो हमने सेंटर का हिस्सा कट किया था उससे थोड़ा बड़ा पीस करके हम दूसरा कट कर लेंगे। हम इसको कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेंगे और नीचे की साइड इस तरह से कपड़ा रखते हुए थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए बाकी एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से। अब ऊपर की साइड सबसे पहले हम एक सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। सिलाई लगाने के बाद अब कपड़े को जब हम इस तरह से पलटेंगे तो ऊपर की साइड देखिए ये कवर हो गई है हमारी। अब इसको इस तरह से बराबर सेट करते हुए जहाँ पे बुकरम एंड हो रहा है वहाँ पे हम किनारे की एक सिलाई कर लेंगे। अब इसके सेंटर वाले हिस्से के ऊपर आप जिस तरह से डिज़ाइनिंग करना चाहें कर सकते हैं, चाहे तो बॉक्सेस बना लें या फिर स्ट्रेट गोटे को स्टिच कर लें। मैं यहाँ पे ये वाली शेप ड्रॉ कर रही हूँ और इसी शेप के साथ मैं यहाँ पे गोटे को स्टिच कर लूँगी, यानी जिस शेप में आप बनाना चाहें बना सकते हैं इसके सेंटर वाले हिस्से को। अब देखिए इसी तरह से मैं इसके ऊपर सिलाई लगा रही हूँ।
अब यहाँ पे देखिए हमने इसको रेडी कर लिया है। अब सेंटर से हम इस तरह से फोल्ड करके इसकी क्रीज बना लेंगे ताकि हम इसको सेंटर पे अच्छे से सेट कर सकें। अब इस तरह से थोड़ा सा नीचे की तरफ करते हुए ऊपर वाले कॉर्नर्स को हम इस तरह से मिलाते हुए इसको पिन के साथ अच्छे से यहाँ पे सेट कर लेंगे। अब इसके ऊपर किनारे की सिलाई कर लेंगे। अब इसके ऊपर वाली साइड की तरफ हम यहाँ पे इस लेस को स्टिच कर लेंगे। अच्छा, ये मिरर वाली जो लेस है ये आयरन करके हम इसको आराम से लगा सकते हैं, यानी ये चिपकने वाली है। तो ऊपर की साइड मैंने मिरर निकाल के इसको यहाँ पे अच्छे से पहले इस तरह से रखते हुए किनारे की सिलाई लगा लेनी है। इसकी एक साइड की तरफ थोड़ा सा लेस का हिस्सा है तो मैं सिंगल बूट यूज़ करके इसको आराम से स्टिच कर सकती हूँ। उसके बाद हम इसको आयरन करके अच्छे से यहाँ पे फिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए मैंने सिंगल बूट का यूज़ किया है और उसकी किनारी पे इस तरह से गोल घुमाते हुए मैं इसको यहाँ पे स्टिच कर रही हूँ। और उसके कॉर्नर को हमने इस तरह से हल्का सा फोल्ड करना है और यहाँ से मैंने मिरर निकाल लिया है ताकि हम इसको इजीली फोल्ड कर सकें, यानी इसका कॉर्नर बना सकें इस तरह से। अब इसी सिलाई को हम ऊपर की तरफ लेके जाएंगे। अच्छा, इसकी जगह अगर आपके पास कोई और मिरर वाली लेस है तो उसको आप हैंड स्टिच करके उसके बाद इसको जो है वो आयरन करके अच्छे से फिक्स कर सकते हैं। अब यहाँ पे इसके एंड जहाँ हो रहा है वहाँ पे भी सेम इसी तरह से मैंने थोड़ा ऊपर करके लेस को कट किया है। उसके बाद इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए किनारे की साइड इसके ऊपर इस तरह से सिलाई कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं इसके बीच में पर्ल को स्टिच कर लूँगी, उसके बाद मैं आपको आयरन करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने पर्ल को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पे हम इसके ऊपर कपड़ा रखेंगे ताकि इसकी साइडें जो है वो अच्छे से फिक्स हो जाए। उसके बाद हमने इसको हल्का सा दबाते हुए आयरन कर लेना है इस तरह से, बिल्कुल हल्का हल्का सा आपने इसको इस तरह से दबाना है ताकि लेस अच्छे से यहाँ पे सेट हो जाए। उसके बाद आपने एक दो सेकंड के लिए छोड़ के उसके बाद कपड़े को इस तरह से हटाना है। तो ये देखिए हमारी लेस अच्छे से फिक्स हो गई है यहाँ पे। तो आज के लिए बस इतना ही। होप कि मेरी आज की वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रही हो और ये गला आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।